Hello hello friends, good morning friends. आज है दिन मंडे का, तारीख है तीस सितंबर, यानी कि महीने का लास्ट डे। तो अभी मॉर्निंग का टाइम है, मैं सबसे पहले उठ के अपने लिए करती हूँ पानी गर्म, सौंफ अजवाइन वाला, और हस्बैंड के लिए बनाती हूँ चाय। तो ना आज से बच्चों के स्कूल खुल गए हैं, जैसे कि बच्चों के पेपर हुए थे ना, तो उसके बाद से इनकी एक हफ़्ते की लंबी छुट्टी पड़ी थी। तो उसके बाद से ना आज इनका पहला दिन है स्कूल जाने का। तो बस ना मैंने रात को राजमा भिगोया था, क्योंकि बच्चों की फरमाइश थी ना सुबह को राजमा चावल लेके जाने की। तो बस मेरा भी गर्म पानी हो चुका है, हस्बैंड की बन गई है चाय। तो ना साथ साथ मैं रख देती हूँ राजमा उबलने के लिए, और राजमा को ना मैं देर तक उबालूँगी, एक दो सीटी लगाने के बाद में ना फिर मैं इसे धीमी धीमी आंच पे जो है उबालूँगी। तो इसलिए मैंने रख दिया है ये पहले ही, अच्छी तरह से उबल जाएगा, जल्दबाजी में बिल्कुल भी अच्छा नहीं उबलता है। तो पानी वानी पी के अभी मैं ऊपर लेके जाऊँगी, पानी पीऊँगी, और उसके बाद से जो है अपनी एक्सरसाइज वगैरह करूँगी। अभी टाइम मिलेगा तो अभी, नहीं तो फिर बाद में करूँगी, क्योंकि अभी तो सबसे पहले बच्चों का ही करना है। बच्चों को जैसे कि लगता है ना कि लेट ना हो जाए, और आज जो है एक हफ़्ते की छुट्टी के बाद में बच्चे स्कूल जाएँगे तो उन्हें भी थोड़ा उठाना ना टाइम से बहुत मुश्किल होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा पानी हो गया है कंप्लीट, और मैं ना गर्म ही पीती हूँ, मतलब एकदम से नॉर्मल वाला नहीं पीती हूँ, अच्छा खासा गर्म मैं सिप सिप करके पानी पीती हूँ। और पानी पीने में ना मैं लगाती हूँ अपने कम से कम दस मिनट। तो यहाँ पर हस्बैंड चाय ही पीते हैं, ये गर्म पानी वगैरह नहीं लेते हैं। तो देखिए फाइनली हमारा जो है दोनों का लग चुका है अपना अपना एक कप। और ये पानी पीने के बाद ना फ्रेंड्स पूरा दिन इतना अच्छा जाता है ना, पेट में जो मेरे प्रॉब्लम रहती थी ना वो नहीं रहती है। और जब हम सुबह को अपने लिए थोड़ा सा टाइम निकालते हैं ना तो पूरा दिन एनर्जी से भरा हुआ रहता है। तो चलिए पीते हैं पानी और दिखाती हूँ मौसम आज का। तो सुबह शाम का ना फ्रेंड्स मौसम, मतलब शाम का तो नहीं कह सकते, लेकिन सुबह में ना थोड़ा सा बदलाव हो गया है मौसम में, जो कि बहुत अच्छा लगता है बाहर निकल के। तो अभी छः बजे का टाइम है और इस टाइम आप देख सकते हैं कितना मस्त मौसम हो रहा है। तो आज मुझे ज़्यादा घूमने को बाहर नहीं मिलेगा, क्योंकि बच्चों के लिए तैयारी पूरी करनी है।
देखो मेरे पौधे कितने बढ़िया हो रहे हैं।
तो चलिए करते हैं आगे का काम।
ये देखो फ्रेंड्स, राजमा ना कम से कम मैंने आधा से पौन घंटा उबाले हैं और इतने बढ़िया तरीके से उबल के रेडी हुए ना। धीमी धीमी आंच पे ना मैंने दो तीन सीटी तो तेज़ पे लगवा के फिर मैंने धीमी धीमी गैस पे करके मतलब ये इनको उबाला है। तो ये एकदम से ना मस्त हो गए हैं। तो मैं इन्हें कर देती हूँ फ्राई, बच्चों के लिए पहले बनाऊंगी, बाद में तो मैंने थोड़ा सा टमाटर प्याज काटी है बस, इसमें बनाऊंगी चावल। तो ये सब बना के मैं फटाफट से जब मिलती हूँ आपसे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, बच्चे अपना काम कर रहे हैं और मैंने ना राजमा चावल उबल बनने के लिए रख दिया है। उसके बाद से मेरे पास ना अभी थोड़ा सा टाइम है, जैसे कि बच्चे नहाने जा रहे हैं और अपना ये रेडी होंगे ना, खुद से ही रेडी हो जाते हैं, दोनों अच्छे बड़े से हो गए हैं तो इतनी ज़िम्मेदारी मतलब सुबह की इनका रेडी करने की बिल्कुल भी नहीं होती है। तो मेरे पास टाइम था तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस टाइम को अपना जो है कामयाब करूँ। तो मैं यहाँ पे करने लगी हूँ अपनी exrcise, क्योंकि उसके बाद में भी ना बहुत सारे काम हो जाते हैं।
इसे फिर रख लिया यार, अब खा ले जल्दी से, टाइम हो रहा है बेटा। कितने दिन में स्कूल जा रहे हो फिर भी लेट हो जाओगे। खाओ जल्दी फटाफट, दोनों दोनों खाओ चलो।
तो देखिए फ्रेंड्स, बच्चे अपना खाना वाना खा के लेके टिफ़िन विफिन उनका पैक कर दिया था, सब लोग चले गए हैं, अब बस मैं बची हूँ। तो मैंने और थोड़ा सा अपने exrcise की थी उनके जाने के बाद से, एक गिलास पानी पिया फिर से, और फिर मैं जो है जाने लगी हूँ नहाने। तो ये ना रख के मतलब थोड़ा सा मैं प्रेस, जैसे कि मैंने बताया मैं अपने कपड़ों पे ना हाथों हाथ ही प्रेस करती हूँ जब पहनती हूँ। तो सोचा सबसे पहले कर लेती हूँ इस पे प्रेस, क्योंकि आज ना इसको पहनूंगी, काफ़ी टाइम हो गया है पहने हुए। उसके बाद मैं जाऊँगी नहाने और फिर जाऊँगी मंदिर। तो आज थोड़ा सा ना मंदिर थोड़ा सा लेट हो गया है, क्योंकि सुबह को आठ बजे तक बच्चे जाते हैं ना, तो फिर उनके हिसाब से ही काम करना हुआ था। पहले वाले रूटीन में अपना वापस आ गई हूँ। पहले क्या होता था ना, सबसे पहले साफ़ सफाई करके उठ के नहा के मंदिर चली जाती थी अपने exrcise करके। लेकिन अभी सबसे पहले आज मैंने बच्चों का किया है, हस्बैंड हस्बैंड ड्यूटी जाते हैं, बच्चे जाते हैं, तो बस। और फ्रेंड्स exrcise करके ना पता नहीं कितना दिन मुझे हो गया, कम से कम दस दिन तो हो ही गया है exrcise करते करते, लेकिन ना दर्द बिल्कुल भी नहीं कम हो रहा है मेरे। इतना ज़्यादा कमर में दर्द होता है ना कि अभी भी मैं प्रेस करते हुए ना ठीक से झुक नहीं पा रही हूँ, इतना मतलब अजीब अजीब सा फील होता है ना टांगों में और कमर में मेरे सबसे ज़्यादा पेन आ रहा है। लेकिन कोई नहीं, फिर भी मैं करना छोड़ूंगी नहीं, करूँगी, देखती हूँ कब तक ये पेन आएगा, कभी तो अच्छा लगेगा ही। लेकिन हाँ, अच्छा लगता है करने के बाद, पर दर्द पूरे दिन मुझे रहता है जो मैं बर्दाश्त करती हूँ। टैबलेट वगैरह मैं बिल्कुल भी नहीं लेती हूँ, बस मैं ऐसे ही गर्म पानी पीती हूँ और बर्दाश्त करती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, अभी नहा लिया है, बाल धुले हैं आज, क्योंकि आज है दिन मंडे का और कल को मंगलवार हो जाएगा, इसलिए तो रात को ना मैंने तेल भी लगाया था अपने बालों में। तो बस बाल धो लिए हैं, नहा लिया है। अभी सब्जी वाले को देख रही हूँ, कोई सब्जी वाला नहीं आया है। वैसे तो सब्जी मेरे पास रखी हुई है, लेकिन टमाटर नहीं है। तो सुबह जो मैंने राजमा उबाला था ना, उसमें से ना आधा राजमा मैंने बचा दिया था और आधा बना लिया था। तो मैं उसी के लिए जा रही हूँ टमाटर लेने के लिए। अभी सामने ही मिल जाते हैं, क्योंकि जब तक सब्जी वाला आएगा ना तब तक बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है। तो इसीलिए ना मैं जा रही हूँ टमाटर लेने के लिए और निकाल ले रही हूँ अपने बाहर वाले चप्पल।
तो चलो जल्दी से फटाफट चलते हैं और आकर ना ये वाले कपड़े फोल्ड करने हैं। कल संडे था तो कल मैंने कपड़े धुले थे, फोल्ड नहीं कर पाई थी क्योंकि exrcise की वजह से ना बॉडी बहुत ज़्यादा पेन कर रही है। ऐसा मन करता है ना सुबह को तो मतलब नहाने के बाद के बस सो जाऊँ, रेस्ट कर लूँ, लेकिन टाइम नहीं मिल पाता, इसलिए मैं सो भी नहीं पाती, तो बस ऐसे ही रहता है शरीर। तो चलिए लेके आते हैं जी टमाटर।
तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत सारे घर के काम हैं जो हो जाते हैं, बच्चे भी स्कूल से आ गए थे। उसके बाद ना मैं सीधा आपसे शाम का टाइम मिल रही हूँ। तो अभी मैं भी ना लेट गई थी क्योंकि जब तक नहीं मैं आधा पौन घंटा सोती हूँ ना तब तक मेरे शरीर को बिल्कुल भी आराम नहीं मिलता है और exrcise की वजह से दर्द भी रहता है, जैसे कि मैंने बताया आपको। तो अभी ना ये मेरी मलाई रखी हुई थी, मैंने सोचा मैं इसका ना घी बना लेती हूँ क्योंकि ना घी भी कम रह गया है और मावस भी आने वाली है ना, तो इसीलिए। तो फ्रेंड्स चलिए बस मैंने आप सबके साथ में अपना ब्लॉग शेयर किया, मैं थोड़ा थोड़ा रूटीन शेयर करती हूँ आप सबके साथ में। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर से कमेंट करके बताना। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं हुआ तो सब्सक्राइब करना। और अभी भी आप देख सकते हैं मैं कैसा दर्द में जो है बर्दाश्त।